केलांचल टाइम्स हर खबर पर हमारी नज़र गाजीपूर बॉर्डर पर लाकू की संख्या में लोग अपनी मांगो को लेकर इखटा हुए हैं केलांचल टाइम्स में और आज हम आए हुए हैं गाजीपूर बॉर्डर पे जहां पर आप देख सकते हैं कि इस तरीके से लोग बैठे हुए हैं इनका प्रोटेस्ट चल रहा है और लोग अपनी मांगों को लेकर यहां बैठे हुए हैं और इसी बीच हमारे साथ मौजूद ह हैं नीटु जी पहले तो हम आपका परिशे जानेंगे मैं नीतु सिंग बिहार प्रदेश संगठन मंत्री जन संक्या समाधान पांडेशन हैं तो जैसा कि आपने जाना कि अभी नीटु जी हमारे साथ है तो आज हम इन से जानेंगे कि यह जो प्रोटेस्ट चल रहा है जो होने हैं तो में जो यहां लोग बैठे हुए हिस वज़े हैं कि जनसंख्या समानों लागू हो इसके लिए भारत से हर प्रदेस से लोग चुकि हमारी टीम लोगों में जाकर के हस्ताक्षर के तहत लोगों का राय जानना चाहिए कि कितने लोग समर्थन में है जनसंख्या नियंत्रण के और हम लोग पूरे भारत से 80 करोड हस्ताक्षर लेकर यहां पे आये हुए हैं जिसमें बिहार प्रदेश से भी हम लोगों ने 20 लाख हस्ताक्षर लेकर के यहां पे लागू हो और सभी को हम दो हमारे दो सभी के दो यह कानून बने जिस तरीके से आप देख रही हैं कि आज जितनी भी समस्याये हैं सब जनसंख्या नियंत्रण जनसंख्या वी स्पोर्ट को लेकर के आप ने देखा होगा कि सनातन में जितने भी सनातनी लोग है वहर लोग तो दो ही संतान पैदा कर रहे हैं लेकिन जब धार्मी का धार पर बटवारा हुआ तो पाकिस्तान बना तो जब पाकिस्तान में तो जो है लेकिन हिंदुस्तान में जो एक विसेश समुदाय के लोग रह गए वह आठट बच्चे पैदा करके कहीं न कहीं आज उनकी जितने भी सनातनी लोग हैं कम से कम दो बच्चे अवज से पैदा करें और साथी सरकार कम से कम यह कानून लाए कि हम दो हमारे दो और सभी के दो जिस तरीके से यह विसेश समुदाय के लोग आबादी को बढ़ा रहे हैं उसी के कारण इतना जनसंख्यावी स्पोर्ट है आ यह खत्रा है पर्यावरण के लिए भी खत्रा है आप बहुत दुख है की बाद है कि चीन को भी पीछे छोड़ करके हम लोग एक नंबर पर आ गये हैं भारत एक नंबर जनसंख्या के दिश्टिकोंड से जब की छेत्रफल के दिश्टिकोंड से हमारे देश की आबादी कम स 20 करोड होनी चाहिए लेकिन अभी 140 करोड हम लोग पार कर गये हैं तो बहुत दुख की बात है प्रधान मंतरी जी से हम लोग का यही मांग है कि जल्द से जल्द जनसंख्या नियंतरन कानू लागू इसमें आम पबलिक भी प्रधान मंतरी जी का बड़ चढ़ के समर्थन कर जही है जिसका हम लोग पूरा हस्ताक्षड लेकर के और प्रधान मंतरी जी को आउगत कराना चाहते हैं कि आम जन भी इस मांग को लेकर के कितने उत्सुक है कितना लोग चाहते हैं कि यह कानून जल्द से जल्द लागू हो जैसा आपने कहा कि विशेश समुदाई है वो ब आपने कमुजम चुलाई उसका कि इसमें मतलником हिसा बनेगे बनना चाहिए समजदारी इसी में हैना चाहिए चुक्ति हमने सब ही लोग लिए ऊहिंतना है और जब कानून बनेंगा तो लोगों रवब पालन करना को ना चाहते हुए भी मानना ही पड़ेगा कि आप लोगों को धम दो हमारे दो वाला जो कानून है वह अपनाना पड़ेगा ताकि यह हो कि जो हमारा भी जनसख्या विस्पोर्ट हो रहा है जिससे कि आप देखते हैं कि पढ़ाई करने के लिए भी आप लोग अच्छे स्कू पार हस्ताक्षर भी करवाए हैं तो आपके साथ अभी जो भी आपने पहल की जहां से उसके बाद आप कई जगे और भी तो क्या लगा कि पॉजिटिव रिस्पॉंस मिल रहा है ऐसानी हर लोग आगे बढ़ करके हस्ताक्षर कर और हर लोग चाहते हैं कि जनसंख्या नियंत पर्यावराड लेकर लोग चाहते हैं कि उनका एक कानून बन जाए जिससे के है कि लोग जो आबादी है उससे कहीं नकरी कंट्रोल कर सकें प्रित्वी भार्षाने के लिए तैयार नहीं है भाई पर्यावरण इतना दुसी थे क्यों जो कहीं न कहीं यह पर्यावरण बहुत मैटर करता है और देख रही है इतना दिक्कत हो रहा है कि जहां कम से कम यह 80 करोड लोग रहने चाहिए वहां 140 करोड हो गया तो दिक्कत तो है दिक्कत तो है लेकिन एक समस्या ये भी है कि सनातने देखे आदिवासियों को लेकर के भी ये व्रम है कि बहुत जादा बच्चे पैदा करते हैं लेकिन आदिवासी भी पढ़ाई पर मतलब पढ़ाई को लेकर के बच्चे के अच्छे परवरिस को लेकर के एक अहीं बच्चे पैदा कर रहे हैं और अभी जाती जनगर्णा हुआ बिहार में आप लोगों ने देखा कि किस की आबादी जादे है और किस तरीके से ग्राफ बढ़ रहा है तो कहीं न कहीं यह जो विशेश समुदाई के लोग है यह ख़तरा है भारत के लिए तो मतलब आपने जाना कि किस तरीके से विशेश समुदाई या फिर यह कहें कि जो कम पढ़े लिखे लोग हैं वो भी आवादिव स्पोर्ट में पढ़े लिखे नहीं कह सकते हैं मैंने कहा ना कि आदिवासी जिनके विशे में यह प्रचारीद है कि खिछा के अभाव में बहुत ज्यादा जनसंख्या है लेकिन उन लोगों ने भी कंट्रोल किया है उन लोगों ने भी बच्चों की अच्छी पढ़ाई हो इसके लिए आ अपने कौम को बढ़ाना चाहते हैं एक ही तो देश है सनातनी मतलब उसे भी सब लोग जहां 30% से ज़्यादा आबादी होती है बस अलग देश की मांग हो जाती है